लाल सागर में एक पानी वाले जहाज के साथ क्रू मेंबर्स का पहरण का और ये साथो लोग भारतिये हैं इसको लेकर भारतिये विदेश मंतराले ने संग में शिकायत की है और इसको लेकर विदेश मंतराले बाकचीत कर रहा है इसी बीच खबर आ रही है कि हूती विद्रोहियों ने संग्त अरब अमिराद के अबुधावी एरपोर्ट पर ड्रोन स हमला किया है जिससे काफी भारी नुखसान होनी की आशंका है सिवत अरब अमिरात के लिए ये सदमे वाला दिन है UAE के राजधानी अबुधावी के मुख एरपोर्ट पर सोमवार को अचानक आग लग गई और तीन इंधन टैंकरों में विसफोट हो गया इसमें दो भारतिये नागरिकों समे तीन लोगों की मौत हो गई और छे अन्न घायल हो गए अबुधावी पुलिस की माने तो हमले के लिए ड्रोन इस्तेमाल किया गया था यह UAE के लक्षियों के खिलाफ एक बेहद असामानने हमला प्रतीत होता है यमन के हुती विद्रोहियों ने इस हमले के जिम्मेदारी ली है सन्युक्त अरब अमिरात की सरकारी W.A.M. समचार एजिंसी की माने तो शुरवाती जाज के संकेत बताते हैं कि वे छोटी उडने वाली वस्तुए थी जैसे ड्रोन होता है ये अबुधावी के दोनों शेत्रों में गिरे और विस्फोट हो गया अल अरबिया ने सरकारी न्यूज एजिंसी W.A.M. के हवाले से कहा कि अबुधावी में हुवे इंधन टैंकर विस्फोट में तीन लोगों की मौत हो गई है और छे अन्ने घायल हो गये है आपको बताते चले कि इरान सौधी अरब में दुश्मनी है और इरान हुती विद्रोहियों की मदद करता है जो यमन के रहने वाले हैं हुती विद्रोही अपना सबसे बड़ा दुश्मन सौधी अरब को मानते हैं क्योंकि वह इनके खिलाफ लड़ने के लिए खाड़ी देशों के एक गटबंधन का निर्तित्व कर रहा है UAE भी यमन के ग्रह युद्ध में हुतियों के खिलाफ सौधी अरब के साथ है यह घटना करम ऐसे समय में हुआ है जब यमन में सौधी गटबंधन की ओर से सैन अभियान काफी तेज है भारत में यह भी कहा है कि यमन में पूरी तरह से सीज फायर लागू किया जाए उसके बाद एक राजनितिक प्रकरिया को शुरू किया जाए जिसमें महिलाओं को भी एहम भूमिका दी जाए जानकारी देते चले कि यमन में साल 2011 से ग्रह युद्ध चल रहा है और इसका खाम्याजा यमन के सटे पडोसी उठा रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि संयुक्त अरब अमिरात में क्या हुआ है अब देखना होगा कि आगे गठबंधन सेना हूती विद्रोहियों के बारे में क्या करती है